Good morning students, how are you? कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि आप अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे और इन्जॉय कर रहे होंगे। स्टूडेंट्स, आज मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूँ class 8 में जो आपकी बुक है, ठीक है, बुक का नाम मैं आपको बता देता हूँ। बहुत से पब्लिकेशन की बुक्स चलती है, लेकिन New Longman vistas, New Longman vistas जो class 8 की है, ठीक है, उसमें चैप्टर नंबर 4 है आपका Rural life and Society. तो इस चैप्टर को आज हम लोग पढ़ने चल रहे हैं। एक एक पॉइंट को, एक एक पॉइंट को, एक एक चीज़ को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं, ठीक है। वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, ठीक है, और इसे अपने जैसे स्टूडेंट्स के बीच में, अपने फ्रेंड्स सर्किल में, अपने फ्रेंड्स के बीच में इसे आप शेयर करिए ताकि बाकी बच्चों का भी फ़ायदा हो सके, ठीक है। आइए हम लोग इसको आसान लैंग्वेज में, इजी लैंग्वेज में हम लोग इसको एक्सप्लेन करते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं, समझते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का जब इंडिया में आई वो, ठीक है, तो उसके आने तक जो है कि इंडिया में जो रूरल सिस्टम था, जो लाइफ था, वो कम्प्लीटली रूरल थी। उस टाइम इंडिया में सिटी तो थे नहीं और हम बहुत ज़्यादा डेवलप भी नहीं थे। हमारे कुछ अपने रूल्स थे, अपने रेगुलेशंस थे, ठीक है, हम वैदिक कल्चर वाले लोग थे। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी जब यहाँ पे आई तो उन लोगों ने बहुत सारे चेंजेस किए, बहुत सारे परिवर्तन किए, और उन चेंजेस से जो हमारी Rural life थी उस टाइम की, ये लगभग 200 इयर्स पहले की बात हो रही है, तो उस टाइम जो society थी, जो स्ट्रक्चर था society का, या जो रूरल का मतलब होता है विलेज, विलेज जो लाइफ थी, गांव के लोग, विलेज के लोग उस टाइम कैसे रहा करते थे, उनका सिस्टम क्या था रहने का, वो पूरा का पूरा उन्होंने चेंज कर दिया। तो वो जब आए, उन्होंने जब देखा कि इंडिया की जो सॉइल है बहुत ज़्यादा फर्टाइल है और एग्रीकल्चर करने के लिए यहाँ पे एटमॉस्फेयर भी अच्छा खासा है और सारे कंडीशंस क्या हैं, सूटेबल हैं, अच्छे कंडीशंस हैं एग्रीकल्चर करने के लिए, तो उन्होंने कुछ सिस्टम यहाँ पे अपनाए और वो सिस्टम इन्होंने अपनाए अपने फ़ायदे के लिए। उन सिस्टम्स को लागू करने का जो मेन मोटो था, जो मेन मोटिव था, वो इंडियन लोगों को फ़ायदा पहुंचाना नहीं था, बहुत ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कलेक्ट करना, ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा करना ईस्ट इंडिया कंपनी का मेन मोटिव था। और उस मोटिव्स के तहत उन्होंने सॉइल से रिलेटेड, ज़मीन से रिलेटेड, लैंड से रिलेटेड तीन इम्पॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने की, तीन इम्पॉर्टेंट सिस्टम उन्होंने लागू करवाए, जिनमें से सबसे पहला आपका था ज़मींदारी सिस्टम, दूसरा आपका था roytwari settlement, थर्ड आपका है Mahalwari settlement. ये तीनों सिस्टम अलग-अलग लागू किए गए। ज़मींदारी की बात की जाए तो सबसे पहले बंगाल में उसको लागू किया गया, उसके बाद से रैयतवाड़ी की बात की जाए तो मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में, तो उस टाइम ये इन्होंने इंडिया को प्रेसिडेंसी में बांट रखा था, स्टेट में बांट रखा था। तो मद्रास था, बॉम्बे था, ठीक है, बंगाल था और आपकी यूपी था। तब यूपी का नाम आपका यूनाइटेड प्रोविंस था। पंजाब था, नॉर्थ वेस्ट था, कई प्रेसिडेंसी में बांटा गया था। तो Mahalwari की शुरुआत उन्होंने कहाँ की, तो पंजाब और नॉर्थ वेस्टर्न और सेंट्रल इंडिया, इन प्रोविंस में उन्होंने किया, ठीक है। तो आइए चलते हैं डायरेक्ट ज़मींदारी सिस्टम पे, जिसको कि हम लोग permanent settlement भी कहते हैं। जो permanent settlement था, ठीक है, वो किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। उस टाइम इंडिया के लॉर्ड आपके ब्रिटिश इंडिया के लॉर्ड यही थे, लॉर्ड कॉर्नवालिस थे। इन्होंने 1793 में एक सिस्टम लाया जिसको इन्होंने permanent settlement कहा गया, हिंदी में अस्थायी बंदोबस्त कहा, या इसी को ज़मींदारी सिस्टम भी कहा गया। अब इस सिस्टम में जो मेन पॉइंट्स क्या थे, सिस्टम था क्या, इसमें लागू क्या किया गया, वो हम आपको डिटेल में बताने वाले हैं। इसमें जो फर्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट वो आपका ये है, the zamindars were made the owners of land. ठीक है, जितनी भी सॉइल थी इंडिया में, जितनी भी लैंड था इंडिया में, जितनी भी ज़मीनें थी, उनको ब्रिटिश ने क्या किया, अंग्रेज़ों ने क्या किया, ये ज़मींदारों में बांट दिया। ठीक है, ज़मींदारों में बांट दिया, ठीक है, उनको लैंडलॉर्ड बना दिया और ज़मीन का मालिक उनको बना दिया। और जो जितने आपके थे लैंडलॉर्ड थे, वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के एजेंट के रूप में काम करने लगे। उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी गई कि आपको रेवेन्यू, रेवेन्यू का मतलब होता है पैसा। इकोनॉमिक्स में हम लोग पैसे को रेवेन्यू के नाम से जानते हैं। आप इस समझ सकते हैं कि लगान या मालगुजारी या टैक्स भी आप इसे समझ सकते हैं। तो वो ब्रिटिश ऑफिसर्स क्या करते थे, टैक्स वसूलते थे। जो भी एग्रीकल्चर वगैरह किया जाता था, जो भी क्रॉप प्रोडक्शन होता था, जो भी फसलें उगाई जाती थीं, उसके एवज में ये क्या करते थे, तो टैक्स वगैरह वसूला करते थे। तो टैक्स ब्रिटिश ऑफिसर्स अंग्रेज़ क्या हुए कि डायरेक्ट लोगों से टैक्स ना वसूल करके उन्होंने लैंडलॉर्ड को सामने कर दिया और लैंडलॉर्ड को, ज़मींदारों को जिम्मेदारी दे दी गई कि आप टैक्स वसूल करके हमको दीजिए। तो उसमें सिस्टम क्या बना कि 89%, कितना 89% अगर टोटल 100% आप टैक्स वसूलते थे या रेवेन्यू या पैसा वसूलते थे, कलेक्ट करते थे, तो उसमें 89% ब्रिटिश इंडिया कंपनी को, ईस्ट इंडिया कंपनी को दे दिया जाता था। ठीक है, ब्रिटिश ऑफिसर्स को चला जाता था। और 11% जो है कि ज़मींदार या लैंडलॉर्ड अपने पास रख सकते थे। और ये सिस्टम जो है कि 10 इयर्स के लिए फिक्स किया जाता था परमानेंट बेसिस पे। उस 10 इयर्स के बाद सा, सारा का सारा डिपेंड था आपके ईस्ट इंडिया कंपनी पे। ईस्ट इंडिया कंपनी फिर उसका मॉडर्नाइजेशन करती थी, टेन इयर्स के बाद फिर उसको देखती थी। लेकिन टेन इयर्स तक लैंडलॉर्ड वही रहते थे और उनका काम क्या था आपका कि जितना भी टैक्स वसूल सकते थे, जो भी कलेक्शन होता था, जो भी प्रोडक्शन होता था, चाहे वो क्रॉप्स का हो, चाहे वो किसी टाइप के क्रॉप्स का हो, उनसे ये लगान के रूप में, टैक्स के रूप में वसूल करके ईस्ट इंडिया कंपनी को पहुंचाया करते थे। उम्मीद है आपको सारी पॉइंट, सारी चीज़ें आसानी से समझ में आ रही होंगी। अगर कोई आप कुछ आपको नहीं भी समझ में आता है तो आप हमको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, आपके क्वेश्चंस का वेलकम रहेगा। तो एक काम और किया उसने, अंग्रेज़ों ने, कि ये permanent settlement के अंतर्गत उन्होंने क्या किया कि जो ज़मींदारी पोस्ट था, जो ज़मींदार थे, उनको हेरिडिटी कर दिया गया, यानी ज़मींदार का लड़का अगला ज़मींदार होगा। अब ज़मींदार का लकड़ा, ज़मींदार का लड़का बुरा है कि घटिया है, ठीक है, कि पापी है कि क्या है, इससे मतलब नहीं था। यानी वो अगर एलिजिबल था तो भी बन जाता था, और एलिजिबल नहीं था, ठीक है, योग्य नहीं था, अच्छा पर्सन नहीं था, ठीक है, जेंटलमैन नहीं था, तो भी उसको बना दिया जाता था, जो कि अच्छी बात नहीं थी। अब permanent settlement तो लागू तो कर दिया गया, लेकिन कुछ कुछ साल बाद इसमें बहुत सारी लिमिटेशंस देखने के लिए मिली, बहुत सारी कमियां इसमें थी, ठीक है। और इसको लेकर के जो फार्मर्स थे, जो गरीब मजदूर थे, लेबर थे, फार्मर थे, लैंडलेस फार्मर थे, ठीक है, या जो भी एग्रीकल्चर एक्टिविटी से जुड़े हुए थे, उनमें बहुत गुस्सा देखने को मिला इस चीज़ को लेकर के। और इसमें लिमिटेशंस क्या थी? लिमिटेशंस ये थी कि रूल के अनुसार क्या था कि 11% हिस्सा केवल बस ज़मींदार रख सकते थे, तो ज़मींदार को अपना भी तो प्रॉफिट उसमें बनाना था। तो ज़मींदार क्या करते थे कि बहुत बेरहमी से और ज़्यादा अमाउंट में उसको वसूलते थे। वसूलने में कोई प्र, किसी प्रकार की रियायत वो नहीं करते थे। और ब्रिटिश इंडिया के प्रति अपनी स्वामी भक्ति दिखाने के लिए, ब्रिटिश की नज़र में अपने आप को ऊंचा दिखाने के लिए वो तरह तरीके तरह तरह से अत्याचार किया करते थे और रिलीफ नहीं देते थे। दूसरा ये था कि जो भी फार्मर्स थे, क्रॉप्स रोटेशन के लिए, क्रॉप्स बोने के लिए, फसलें उगाने के लिए किसी प्रकार की कोई सब्सिडी नहीं दी जाती थी। फार्मर्स को अपने खुद व्यवस्था करनी होती थी। और किसी समय अगर बारिश नहीं हुई या सूखा पड़ गया या कोई नेचुरल कैलामिटी आ गई, ठीक है, ठीक है, तो उस टाइम अगर फसल प्रोडक्शन नहीं हो पाता था, क्रॉप प्रोडक्शन सही से नहीं हो पाता था, तो उस टाइम में भी ये लोग जो लगान का रेशियो था उतना ही लेते थे, लगान कम नहीं करते थे, टैक्स अपना कम ये नहीं करते थे।
तो अब मौसम ख़राब होने के नाते, बारिश सही से ना होने के नाते, ठीक है, मानसून पे टोटल आपकी एग्रीकल्चर डिपेंड थी, ठीक है, या बारिश नहीं हुई, सूखा पड़ गया या कोई नेचुरल कैलेमिटी आ गई, तो उस टाइम किसानों की कमर टूट जाती थी और जो फार्मर्स हुआ करते थे वो टैक्स देने में जो है कि एलिजिबल नहीं थे। लेकिन उस टाइम भी उनसे टैक्स वसूला जाता था, जो कि एक्सप्लॉयटेशन का एक एग्जांपल यहाँ पे था, ठीक है। उसके बाद से अपने क्रॉप रोटेशन करने के लिए, फसल बोने के लिए उनको कुछ पैसे की ज़रूरत पड़ती थी, तो उसी लैंडलॉर्ड से कर्ज ले लेते थे, लोन ले लेते थे, या मनी लेंडर के पास जाते थे, ठीक है, सेठ महाजन के पास जा कर के वो लोन ले ले-, लेते थे। और अगर लोन वो नहीं चुका पाते थे तो लैंडलॉर्ड और मनी लेंडर क्या करते थे कि उसकी फार्मर्स की ज़मीनों पे कब्जा कर लेते थे। तो इस साल अगर वो किसान है, फार्मर है, उसका अपनी ज़मीन का मालिक है, तो अगले साल वो अपनी ज़मीन का मालिक नहीं भी हो सकता था। तो एक्सप्लॉयटेशन बहुत ज़्यादा होने लगा और ज़मींदार जो थे वो मनमाने तरीके से काम करने लगे। तो ये कुछ कमियां थीं आप किसका, permanent settlement का। फिर उसके बाद से 1820 से 1827 के सेवन के बीच एक नई सिस्टम आई, नया सिस्टम आया, roytwari settlement, रैयतवाड़ी व्यवस्था आई। अभी यहाँ, यहाँ क्या था भाई, रैयतवाड़ी सिस्टम जो आपका था, ठीक है, वो भी रेवेन्यू, लैंड रेवेन्यू का ही एक सिस्टम था, ठीक है, लैंड रेवेन्यू का ही एक सिस्टम था। इसको भी रेवेन्यू ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कलेक्ट, इंडिया से ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कलेक्ट करने के लिए ही बनाया गया था, और इंडिया से पैसा कलेक्ट करके ये इंग्लैंड या ब्रिटेन में भिजवाते थे, अपने महारानी के, के पास से भिजवाते थे। तो इसको अप्लाई किया था थॉमस मुनरो ने, ठीक है। और रैयतवाड़ी सिस्टम जो है कि बॉम्बे और उसके एडजॉइनिंग का मतलब होता है आसपास के एरियाज, बॉम्बे और उसके आसपास के एरियाज में रैयतवाड़ी सिस्टम को लगाया गया, उसको लागू किया गया, ठीक है। जो फसल जो पैदा करते थे, जो कल्टीवेटर हुआ करते थे, फसल जो पैदा करते थे उनको रायत कहा जाता था, R Y O T S, रॉयट्स कहा जाता था। तो इसी से उस सिस्टम का नाम क्या पड़ गया, रॉयतवाड़ी सिस्टम, ठीक है। और इसको केवल दो रीज़न की वजह से लाया गया। पहला रीज़न क्या था, there were no zamindars और other intermediaries with whom the settlement could be carried out. तो इसमें ज़मींदार नहीं थे और कोई भी इंटरमीडिएटरीज मतलब बिचौलिया नहीं था, बीच में कोई नहीं था, ठीक है। डायरेक्ट किसानों को ज़मीन दे दी जाती थी और ब्रिटिश इंडिया इसे टैक्स वसूलती थी।
जैसा कि आपकी बुक में लिखा हुआ है। सेकेंड पॉइंट क्या था? It produces more revenue than any other system. इस रेवेन्यू सिस्टम में पैसा बहुत ज़्यादा आया, टैक्स बहुत ज़्यादा कलेक्ट हुआ और ब्रिटिश ऑफिसर्स की जेबें भरने लगी, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का खजाना भरने लगा, ठीक है। और रेवेन्यू यहाँ पे क्या लिया जाता था, तो टोटल प्रोडक्शन का one by third, one by third लिया जाता था। जितना भी लैंड में, ज़मीन में जितनी भी प्रोडक्शन होती थी, चाहे जिस प्रकार की प्रोडक्शन हो, जो भी फसल बोई जाती हो, ठीक है, जितना टोटल प्रोडक्शन होता था उसका one by third as a revenue लिया जाता था, ठीक है। लेकिन इस व्यवस्था में भी, रैयतवाड़ी सिस्टम में भी बहुत सारी कमियां आने लगी और कुछ कमियां जो पिछले सिस्टम में थीं वो इसमें भी ट्रांसफ़र होने लगी। कमियां ये थीं कि फिर वही बात सामने आई कि जो गरीब किसान थे या जो छोटे-मोटे किसान थे, फार्मर्स थे, जिनके पास ज़मीनें कम थीं, जो छोटी-छोटी ज़मीनें जिनके पास थीं, छोटे-छोटे उनके फील्ड थे, खेत थे, ठीक है, तो उनके पास बैकअप प्लान कोई नहीं था। किसी सीज़न में अगर बारिश नहीं होती थी, फसल उनकी चौपट हो जाती थी, तो फिर अगले सीज़न में एग्रीकल्चर करने के लिए उनको पैसे की ज़रूरत पड़ती थी। फिर वो लैंडलॉर्ड के पास जाते थे, मनी लेंडर्स के पास जाते थे, ठीक है, और लोन लेते थे, पैसे उन्होंने उधार लेते थे, ठीक है। और अगले साल भी अगर फसल उनकी चौपट हो गई, ठीक है, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई या बारिश बिल्कुल भी नहीं हुई, सूखा पड़ गया या कोई नेचुरल कैलामिटी आ गई, तो फिर वो कर्ज में डूब जाते थे और अपना पैसा वापस नहीं कर पाते थे। पैसा वापस न करने की सिचुएशन में इनकी ज़मीनों पे कब्जा कर लिया जाता था। यानी फार्मर्स के साथ जो एक्सप्लॉयटेशन था, जो उनका शोषण था, उसमें कोई डिफरेंस नहीं आया। जो उन, जो उन पे, उन पे अत्याचार हो रहा था, ठीक है, जो उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, वो इस सेटलमेंट व्यवस्था में भी जारी रहा, उसमें कोई अंतर नहीं रहा। फ़ायदा किसको हुआ? तो ब्रिटिश गवर्नमेंट को हुआ, और ज़्यादा रेवेन्यू उनके पास आने लगा और ज़्यादा पैसे वो यहाँ से लूट करके ले जाने लगे। लेकिन फार्मर्स की जो कंडीशन थी, किसानों की जो दशा थी, वो बद से बदतर होती चली जा रही थी। उसके बाद से एक तीसरे सिस्टम को लगाया गया, महलवाड़ी सिस्टम। अब महल क्या होता है? तो विलेजेस का ग्रुप था, ठीक है, विलेजेस का ग्रुप था, ये ग्रुप, ठीक है, कलेक्टिवली क्या किया करता था, तो फसल उगाया करता था, तो उसी ग्रुप को महल कहा जाता था। इसी से ये जो सिस्टम आपका हो गया Mahalwari सिस्टम हो गया, ठीक है।
और ज़मींदारी सिस्टम जो आपका था ये उसी का मॉडिफाइड क्या था, वर्जन था। ज़मींदारी सिस्टम में थोड़ा बहुत चेंज करके, ठीक है, इसे ले आया गया था और इसे लागू किया गया था नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस में और सेंट्रल इंडिया में। सेंट्रल इंडिया की बात करें तो आपका सेंट्रल इंडिया में आपका मध्य प्रदेश आता है और अरावली, ये सतपुड़ा और विंध्याचल का रेंज आता है। पंजाब में भी लागू किया गया इसको नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस में। नॉर्थ वेस्ट प्रोविंस का मतलब आपका हुआ, ठीक है, कि north west, north west province कहने का मतलब हुआ हो गया आपका कि वेस्ट साइड में आपके क्या था, तो गुजरात पड़ता है, राजस्थान पड़ता है, और तब आपका पाकिस्तान भी इंडिया में ही था, तो पूरा का पूरा आपका लाहौर और पंजाब का जो इलाका था, सिंध का जो इलाका था, वो सारा इसमें इंक्लूड होता था, ठीक है। सिंध था आपका, पंजाब था, ठीक है, और इंडिया का जो पंजाब था वो भी था उसमें। तो बहुत बड़ा एक, और जो नॉर्थ वेस्ट जो आपका एरिया था, ठीक है, वहाँ सिंधु रिवर वहाँ से बहा करती थी और वो एरिया जो आपका था बहुत ही हाईली फर्टाइल था, बहुत ज़्यादा उपजाऊ एरिया था वो, बहुत ज़्यादा फर्टाइल एरिया था वो, ठीक है। क्योंकि इंडस रिवर आपकी जब बहती है तो लद्दाख में आती है, लद्दाख से आपका सीधे वो पाकिस्तान में चली जाती है। तो पूरा का पूरा आपका जो गुजरात का इलाका था और जो आपका पूरा का पूरा जो पाकिस्तान इस टाइम है इंडिया में ही था, उस पूरे एरिया में इसको लागू किया गया, ठीक है, लागू किया गया। तो the villages community which jointly responsible for the payment of land revenue, तो विलेजेस का ग्रुप था, तो ये जॉइंटली क्या थे, रिस्पॉन्सिबल थे लैंड रेवेन्यू पे करने के लिए। जंगल था और पैस्चर्स यानी जो पशुओं को अपने जो चराते थे वो भी इस विलेज कम्युनिटी में बिलोंग करते थे। तो Mahalwari सिस्टम आपका यही था। आसान लैंग्वेज में आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि विलेज वाइज असेसमेंट था आपका लैंड रेवेन्यू कलेक्ट करने का, यानी विलेज टू विलेज, गांव-गांव इसमें जुड़ जाता था, विलेज टू विलेज आपका कनेक्शन बनता था और कलेक्टिवली रिस्पॉन्सिबल थे विलेज वाले इस आपको रेवेन्यू को पे करने के लिए, टैक्स या लगान को पे करने के लिए। आइए अब हम देखते हैं अगला heading. अगला heading आपका है प्लाइट ऑफ पीजेंट्स। लेकिन इससे पहले एक और heading है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। वो heading आपका है कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर। क्या है वो? कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, यानी ईस्ट इंडिया कंपनी जब आई इंडिया में, जब ब्रिटिश, ब्रिटिश या अंग्रेज जब यहाँ पे आए तो वे अपने साथ कुछ नई फसलें भी लेकर के आए, जिस फसल की जानकारी यहाँ के इंडियन लोगों को नहीं थी, या वो उस टाइप की क्रॉप नहीं उगाया करते थे, या उस टाइप की खेती वो नहीं किया करते थे। उसमें जो मेन था वो आपका था ओपियम। ओपियम को hindi में कहें तो अफीम कहा जाता है। ये एक नशीला पदार्थ होता है।
इस heading को मैं अभी थोड़ी देर में आपको एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले heading जो आपकी है कमर्शलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, उसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो ओपियम क्या था? ये एक नशीला पदार्थ था, नशे के लिए इसको, नशे के लिए इसका उपयोग किया जाता था। ये फूल होता था, उस फूल के, ठीक है, अधपके फूल से इसको एक्सट्रैक्ट किया जाता था, ठीक है। और ओपियम का, ठीक है, ओपियम और टी, चाय जिसे कहते हैं टी, ठीक है, तो टी भी आपका, चाय भी आपकी इंडिया की फसल ये नहीं थी, ये चाइना के यूनान प्रोविंस से अंग्रेज लेकर के आए थे। और इंडिया की जो क्लाइमेट थी वो टी और ओपियम उगाने के लिए परफेक्ट थी, ठीक है, क्लाइमेटिक कंडीशन यहाँ पे अच्छी थी, तो यहाँ पर उन्होंने उगाना चालू किया। तो 1765 में कंपनी ने जो है कि कॉन्ट्रैक्टर्स को, ठीक है, ओपियम बंगाल में, बंगाल में उगाने के लिए दे दिया फिक्स प्राइस पे। और इसके साथ ही साथ ओपियम हो गया आपका इंडिगो, इंडिगो मतलब नील, ठीक है, नील की खेती होती थी। कपड़ों में जो नील आप लगाते हैं तो आजकल तो वो आर्टिफिशियल नील आपका लगता है, लेकिन तब नेचुरल नील हुआ करता था, ठीक है, और उसकी खेती हुआ करती थी। तो बंगाल में आपका ओपियम भी उगाया जाता था और नील भी आपका उगाया जाता था। लेकिन अब इसमें देखने वाली बात यह है कि ये दोनों जो क्रॉप्स थी वो केवल आपके ब्रिटिश वाले अपने फ़ायदे के लिए उगाते थे, इंडिया में उसका कोई यूज़ था नहीं, ठीक है। और हमारे यहाँ जो नेचुरल क्रॉप्स थी, जैसे आपका वीट था, राइस था, ठीक है, वेजिटेबल वगैरह था, उनको ना उगा करके ज़बरदस्ती किसानों से, फार्मर से ओपियम को और इंडिगो उगाने के लिए कहा जाता था। उनको लालच दिया जाता था कि इस क्रॉप्स को उगाने में ज़्यादा पैसा होगा, आपको ज़्यादा पैसा दिया जाएगा, लेकिन उनका शोषण किसानों का किया जाता था, ठीक है। नील की खेती, इंडिगो की खेती जब होने लगी, ठीक है, उसके लिए बहुत सारे एक्ट बनाए गए, ठीक है। 1830 में एक आपका एक्ट बनाया गया जिसको कल्टीवेटर्स ने नहीं माना, ठीक है। फिर 1835 में एक एक्ट बनाया गया, एक नियम बनाया गया, ठीक है, लेकिन उसमें इतना एक्सप्लॉयटेशन हुआ फार्मर्स का कि फार्मर्स ने मिल करके इंडिगो रिवोल्ट किया, नील विद्रोह कर दिया, ठीक है, यानी अंग्रेज़ों के खिलाफ वो खड़े हो गए। और इसमें इसको नील विद्रोह कहा जाता है, इंडिगो रिवोल्ट कहा जाता है। दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास, ठीक है, विष्णु विश्वास और दिगंबर विश्वास, ये दो जो थे इन्हीं के लीडरशिप में वहाँ पे जो है कि नील रिवोल्ट यानी नील विद्रोह किया गया। और बंकिम चंद्र, ठीक है, एक आपका नॉवेल है दीनबंधु मित्रा, उसके उन्होंने लिखा हुआ है नील दर्पण, ठीक है, नील दर्पण, नील दर्पण, ठीक है, नॉवेल में नील विद्रोह का जिक्र है, ठीक है, ये सारी जिक्र, सारी बातें उसमें मिलती हैं, ठीक है, तो वो हुआ। उसके बाद से शुगर यानी गन्ना, शुगर केन, शुगर केन का भी अंग्रेज़ों ने यहाँ पे उगाना चालू किया। धीरे धीरे यहाँ पे शुगर फैक्ट्रियाँ लगाई गई, ठीक है, गन्ना यहाँ पे उगाया जाने लगा, ठीक है। और उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र ये दो अच्छे खासे एरिया थे आपके गन्ना उगाने के लिए, क्योंकि यहाँ की जो क्लाइमेट थी वो हूबहू गन्ना उगाने के लिए उपयुक्त थी, सूटेबल थी, ठीक है। तो ये इन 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 कमर्शियल फसलों का भी इसके साथ ही साथ कॉटन हो गया आपका, ठीक है, कॉटन हो गया, और आपका रबर हो गया, पेपर, काली मिर्च हो गई, ठीक है, और आपका सिल्क। तो indigo, cotton, silk, opium, paper और शुगर, इन फसलों का भी अच्छे खासे अमाउंट में ब्रिटिश लोगों ने यहाँ पे खेती करवाई, एग्रीकल्चर करवाया और पूरा का पूरा फ़ायदा उन्होंने लिया। बहुत ज़्यादा पैसे उन्होंने यहाँ से लूट करके वो अपने यहाँ ले गए, ठीक है। हम गुलाम थे तो हम कुछ कर नहीं पा रहे थे। अब आते हैं अपने, अब अपनी जो मेन heading थी प्लाइट ऑफ पीजेंट्स। प्लाइट मतलब क्या होता है? कंडीशन, दशा। तो इतना जब एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, ठीक है, ज़मीनों पे कब्जा कर लिया जाता था, मनी लेंडर्स, लैंडलॉर्ड का अत्याचार था, तो निश्चित रूप से जो किसानों की दशा थी, कंडीशन थी, वो अच्छी नहीं थी, ठीक है। होता क्या था कि हाई टैक्स स्लैब था, टैक्स उनसे बहुत ज़्यादा वसूला जाता था, ठीक है, लगान पैसा बहुत ज़्यादा उनसे लिया जाता था, ठीक है। और इंडिया में जो उस टाइम एग्रीकल्चर था वो टोटली आपका मानसून पे डिपेंड था। साइंटिफिक टेक्नोलॉजी तो थी नहीं, 200 इयर्स पहले उतनी कहाँ टेक्नोलॉजी थी, तो पुराने तरीक़ों से खेती होती थी, पुराने तरीक़ों से एग्रीकल्चर होता था, सारा नियम सिस्टम सारा पुराना सिस्टम था, मानसून पे ही सारा डिपेंड होता था। तो कभी-कभी जब बारिश कम होती थी या नहीं होती थी तो सूखा, ड्रॉट हो जाता था, ड्रॉट मतलब सूखा पड़ जाता था। कभी-कभी जब बहुत ज़्यादा बारिश हो जाती थी तो फ्लड यानी बाढ़ आ जाती थी, और ये दोनों कंडीशन में जो क्रॉप थी आपकी वो रुइन हो जाती थी यानी बर्बाद हो जाती थी। तो जब फार्मर्स की फसल बर्बाद हो जाती थी, ठीक है, तो फिर वे खाएंगे क्या और आपको टैक्स क्या देंगे, ठीक है, उनको तो भूखों मरने की नौबत आ जाती थी। लेकिन फिर भी, ठीक है, उनका कुछ भी सुनाई सुनवाई नहीं की जाती थी और लगान के बदले में उनकी ज़मीनों पे कब्जा कर लिया जाता था, उनको मारा जाता था, पीटा जाता था, मतलब बहुत प्रकार के अत्याचार उन पे किए जाते थे। उनसे ज़मीनें छीन करके उनको लैंडलेस लैंडलेस लेबरर बना दिया जाता था। यानी हम अपने ज़मीन के मालिक थे, अब हम अपनी ज़मीन में मजदूरी कर रहे हैं, लेबर का काम कर रहे हैं, क्योंकि हमको लोन चुकाना है, हमको टैक्स चुकाना है, हमको रेवेन्यू देना है, ठीक है। और किसानों के लिए, फार्मर्स के लिए, पीजेंट का मतलब किसान होता है, पीजेंट या फार्मर आपका लगभग एक ही चीज़ हुई। तो उनके पास कुछ सेविंग नहीं बचती थी। जब सेविंग नहीं बचती थी तो वे लोन लेते थे, मनी लेंडर्स के पास जाते थे, लैंडलॉर्ड के पास जाते थे, पैसे उधार लेते थे। और लगभग जो फार्मर्स थे वो आपके अनपढ़ थे, वो हिसाब किताब समझ नहीं पाते थे और दस के बदले उनसे बीस लिया जाता था, बढ़ा चढ़ा के भी उनसे वसूला जाता था, ठीक है। यानी किसानों की जो प्लाइट थी, कंडीशन थी, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, बहुत ज़्यादा उनका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। अब भाई जब बर्दाश्त की लिमिट जब हट जाएगी, बहुत ज़्यादा जब एक्सप्लॉयटेशन हो जाएगा, तो किसान क्या करते हैं, फार्मर्स क्या करते हैं, फार्मर्स अंग्रेज़ों के खिलाफ खड़े हो गए, उन्होंने विद्रोह कर दिया, आंदोलन कर दिया, रिवोल्ट कर दिया, ठीक है। रिवोल्ट किया तो रिवोल्ट में जो उनके सामने समस्याएँ थीं, एक एक करके समस्याओं को लेकर के लीडरशिप के अंदर उन्होंने कर दिया। डिसकंटेंट वो हो गए थे, जो कल्टीवेटर थे, यानी जो अनाज पैदा करते, जो फसलें पैदा करते थे, वो एकदम नाराज़ हो गए। उसके बाद से आउटब्रेक हो गया, यानी रिवोल्ट हो गया नाइनटीन सेंचुरी के आसपास, ठीक है। यानी एटीन हंड्रेड ज़ीरो वन से लेकर के नाइनटीन सेंचुरी तक जो है कि बहुत सारे रिवोल्ट हुए, बहुत अनगिनत रिवोल्ट हुए, ठीक है। ये अलग अलग जगह रिवोल्ट होता था, जहाँ के किसान को ज़्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता था वहाँ रिवोल्ट हो जाता था, जहाँ थोड़ी मीडियम व्यवस्था थी वहाँ रिवोल्ट नहीं हो पाता था। तो रिवोल्ट जो आपका होता मिला मिलता है, ठीक है, तो एक आपका चंपारण का जो इसने एग्जाम्पल आपके बुक में दिया हुआ है बिहार में, ठीक है। तो चंपारण में गांधी जी गए थे, गांधी जी का वो पहला सत्याग्रह था, ठीक है। चंपारण में किसानों की समस्या थी, तो किसानों की समस्या को गांधी जी ने उठाया, अनशन किया, भूख हड़ताल की और अंग्रेज़ों को झुकना पड़ा और जो डिसीजन था वो फार्मर्स के पक्ष में सुनाया गया। इससे गांधी जी पॉपुलर हो गए और सत्याग्रह आंदोलन का जन्म हुआ। अब अगली heading आपके बुक में है, अगर आपके पास बुक होगी तो आप देख पा रहे हैं, changing nature of peasant revolt, ठीक है। Peasant revolt का जो भी यानी किसानों के जो विद्रोह हुए थे, जो फार्मर्स अंग्रेज़ों के खिलाफ जो खड़े हुए थे, ठीक है, और अपने हक के लिए, अपने राइट्स के लिए आवाज़ उठा रहे थे, विद्रोह कर रहे थे, उनका खुला विरोध कर रहे थे, तो उसमें कुछ रिवोल्ट का यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे 1921 के आसपास, ठीक है, ज़मींदारों, ठीक है, रेवेन्यू जो था आपका ज़्यादा लिया जा रहा था, तो आपके प्रतापगढ़ में, ठीक है, यूपी के प्रतापगढ़ में, सुल्तानपुर में, ठीक है, और फैज़ाबाद में, प्रतापगढ़ में, सुल्तानपुर में, फैज़ाबाद में, ठीक है, 1920 के आसपास, 1920 के आसपास जम करके विद्रोह हुआ, ठीक है। और अवध किसान, अवध किसान सभा, ठीक है, ये एक संगठन बनाया गया था, ठीक है। और जवाहरलाल नेहरू जैसे नेताओं के लीडरशिप में जम करके विद्रोह किया गया और अंग्रेज़ों को आईना दिखाया गया, ठीक है। रामचंद्र भी थे उसमें, रामचंद्र थे, जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। इन लोगों ने किसानों के हक के लिए फार्मर्स पे जो एक्सप्लॉयटेशन हो, जो अत्याचार हो रहा था, उसके खिलाफ अंग्रेज़ों से लोहा लिया, आवाज़ उठाई, ठीक है। फिर उसके बाद से 1923 और 24 में, ठीक है, 1923 और 1924 में, ठीक है, तंजौर एक आपका जगह था, तंजौर, ठीक है, तंजौर में, ठीक है, ये आपका आंध्र प्रदेश के इलाके में पड़ता है, आंध्र प्रदेश स्टेट में पड़ता है। एन जी रंगा, नाम क्या था उनका, एन जी रंगा, ठीक है। एन जी रंगा जी ने क्या किया था कि उन्होंने रॉयत एसोसिएशन उन्होंने बनाया था और इस एसोसिएशन के अंडरशिप में कृष्णा गोदावरी बेल्ट में, कृष्णा गोदावरी के बेल्ट में, ठीक है, उन्होंने जम करके विद्रोह किया और फार्मर्स की आवाज़ को उठाने का प्रयास किया, ठीक है। फिर आपके उत्तर प्रदेश में भी किसान मूवमेंट हुआ ज़मींदारी सिस्टम के खिलाफ और अंग्रेजों के खिलाफ, ठीक है। बात करते हैं बिहार की, ये अलग-अलग टाइम पे अलग-अलग जगह रिवोल्ट हुआ, ठीक है। इसमें से कुछ रिवोल्ट आपके सफल हुए, अंग्रेज़ों को झुकना पड़ा, और कुछ जगह इन रिवोल्ट को दबा दिया गया, अंग्रेज़ों ने बात नहीं सुनी और अत्याचार करना फिर शुरू कर दिया। बिहार में, ठीक है, बिहार में आपका 1929 में, ठीक ना, 1929 में स्वामी सहजानंद, स्वामी सहजानंद, स्वामी सहजानंद ने, ठीक है, किसान सभा बनाई। क्या बनाई? किसान सभा बनाई। किसान सभा बना करके पूरे बिहार के फार्मर्स को जगाने का काम किया, ठीक है, उनको, उनको बुद्धि देने का काम किया और उनको लड़ने के लिए प्रेरित करने का काम किया, ठीक है। वल्लभ, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, ठीक है, बारदोली नामक स्थान पे, जगह का नाम क्या था? बारदोली, बारदोली नामक जगह पे सरदार पटेल के नेतृत्व में भी विद्रोह हुआ और विद्रोह आपका सफल हुआ। अंग्रेज़ों को पीछे हटना पड़ा, अंग्रेज़ों ने बात मानी, ठीक है। इसी सत्याग्रह के बाद, इसी विद्रोह के बाद वहाँ की जो महिलाएं थीं, लेडीज़ थीं, उन्होंने वल्लभ भाई पटेल को सरदार कह के पुकारा था। पहली बार उन्होंने उनको सरदार का टाइटल बारदोली सत्याग्रह में मिला और वो आपका 1927 में हुआ था, ठीक है। उसके बाद भी बहुत सारे संगठन बनाए गए, ठीक है, और अलग-अलग जगह में विद्रोह हुए। कुछ आपके किसान, कुछ आपके फार्मर्स, कुछ को आपका फार्मर रिवोल्ट कहा जाता है, किसान विद्रोह कहा जाता है, और कुछ आपकी जो जंगली लोग थे, आदिवासी लोग थे, उनके द्वारा आपका कुछ रिवोल्ट किया गया। उनमें से भी कुछ किसान थे और कुछ किसान नहीं थे, ठीक है। तो जो जनजाति थी उसने भी बहुत ज़्यादा विद्रोह किया, संथाल विद्रोह, ठीक है, कूका विद्रोह, ठीक है, ठीक है। और फिर आपका उसके बाद से असम में विद्रोह हुआ, सन्यासी विद्रोह, बहुत टाइप के विद्रोह हुए, ठीक है। आपके 1793 से लेकर के 1857 तक आपके बहुत सारे विद्रोह हुए। 1857 में जब फर्स्ट आपका इंडियन इंडिपेंडेंस वार हुआ, स्वतंत्रता संग्राम जब हुआ, अठारह सौ सत्तावन की जब क्रांति हुई, तो उसके बाद भी ये सब आपका विद्रोह चलता रहा, ठीक है। अंग्रेज़ों का कोई ऐसा नियम आता जिससे यहाँ से किसानों को प्रॉब्लम होती या अत्याचार किया जाता, तो यहाँ के किसान विभिन्न विभिन्न नेताओं के लीडरशिप में आंदोलन करते थे। यहाँ भी आपका पूरा चैप्टर ये फिनिश होता है। मैंने एक एक पॉइंट को कवर करने का प्रयास किया है, एक एक heading को आपकी बुक के मैंने कवर करने का प्रयास किया है। फिर भी अगर आपके हिसाब से कुछ अगर छूट गया हो, ठीक है, या कोई कमी रह गई हो, तो आप सब स्टूडेंट्स वीडियो को ध्यान से देखेंगे और कोई भी डाउट हो या क्वेश्चन पूछना हो तो आप क्वेश्चन पूछने में हिचकेंगे नहीं। और जाते जाते अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को क्या करिए, आप सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है। चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने के बाद वीडियोस को आप अपने दोस्तों में, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर किया करें, ताकि आपको अच्छे से अच्छा एक्सप्लेनेशन मैं प्रोवाइड करा सकूं, ठीक है। और अगर आपने पिछले चैप्टर्स के वीडियो अगर आपको चाहिए, आपको उसका भी एक्सप्लेनेशन चाहिए, तो वीडियो में कमेंट बॉक्स, वीडियो में डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे दूंगा प्लेलिस्ट का। उस प्लेलिस्ट पे आप क्लिक करके, ठीक है, chapter number 1 2 3 history, civics, geography सबका मैंने वीडियोस बनाया हुआ है। इसी तरीके से सिंपल लैंग्वेज में मैंने उसमें समझाया हुआ है। आप अपने जानकारी के लिए उसको देख सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।